इस एपिसोड में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ राजमा, वो भी बिना तेल बिना घी का। तो I make sure आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी, क्योंकि हर कोई चाहता है कि हम इंडियन खाने भी बिना तेल बिना घी का बनाएं। नमस्कार दर्शकों, GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। राजमा बनाने के लिए हमें सबसे पहले राजमा को ओवरनाइट पानी में भिगो कर रखना होगा या फिर आठ से दस घंटों के लिए। अगर आप दस घंटों के लिए रखोगे तो आपको विसिल यानी सीटी कम लगेगा। तो मैं यहाँ पर एक कुकर ले लेती हूँ और उसमें ऐड कर दूँगी पानी समेत सारे राजमा को, और साथ में ही मैं यहाँ पर ऐड कर दूँगी कुछ इंग्रेडिएंट्स मसाले। तो मैं यहाँ पर एक टमाटर, एक प्याज और एक हरी मिर्च ली हूँ, मैं भी इसमें ऐड कर दूँगी। और साथ में ऐड कर देंगे कुछ मसाले और भी, तो एक तेज़पत्ता और एक सूखी लाल मिर्च, साथ में सॉल्ट, ये टेस्ट के हिसाब से। फिर हम इसमें एक गिलास पानी और ऐड कर देंगे और साथ ही हम इसे पाँच से छः सीटी लगाने तक कुक कर लेंगे। और जब ये कुक हो जाए तो हम गैस को पूरी अपनी तरह से ठंडी होने देंगे, तब जाकर हम कुकर का लीड ओपन करेंगे। तो ये अच्छी तरह से ठंडी हो चुकी है। हम कुकर का लीड खोल कर आपको दिखाते हैं कि राजमा कितनी अच्छी तरह से कुक हो चुका है। तो देखिए राजमा भी अच्छी तरह से कुक हो चुका है। अगर आप और सारे बर्तन को नहीं गंदा करना चाहते तो आप इसी में भी और कुक कर सकते हो, लेकिन मैं एक अलग बर्तन में इसे ट्रांसफ़र कर दूंगी और आगे का प्रोसेस करूंगी। तो मैंने इसे एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर दिया है और इसे घोटन की हेल्प से मैं इसे घोट लूँगी, या फिर आप किसी कलछी की मदद से भी आप इसे कर सकते हैं, ताकि प्याज और टमाटर अच्छी तरह से गल जाए। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे लहसुन का पेस्ट और साथ में ही ऐड कर देंगे सारे मसाले। तो यहाँ पर हल्दी एक चम्मच, एक चम्मच सूखी लाल मिर्च, साथ में कश्मीरी लाल मिर्च, इसी के साथ जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर, रोस्टेड जीरा साबुत और साथ में ही कसूरी मेथी थोड़ा सा रोस्ट करके, उसी के साथ धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर और सब्जी मसाला पाउडर। ये सारे इंग्रेडिएंट्स को आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। फिर हम इसे किसी घोटन की हेल्प से मिक्स कर लेंगे। इसे हम जब तक मिक्स करेंगे जब तक ये क्रीमी जैसा ना हो जाए।
ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा, आपको लगेगा ही नहीं कि ये बिना तेल का बना हुआ है। तो इसे हम एक दो मिनट और कुक करेंगे और फिर हम इसे कवर कर कर धीमी आंच पर पकने देंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट बाद हम लीड को हटाएंगे। वाह सुपर, देखिए कितना ये क्रीमी भी है और ये अच्छी तरह से कुक भी हो चुका है। मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए ये कितना क्रीमी है ना। तो चलिए हम इसे गर्मा-गर्म परोस लेते हैं। तो इसे परोसने के लिए हम एक बर्तन लेंगे और उसे इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। और हम इसे गार्निशिंग करेंगे कटा हुआ अदरक के साथ, क्योंकि जब तक खाना देखने में सुंदर नहीं लगता तब तक खाने का मज़ा ही नहीं आता। तो लीजिए तैयार है गर्मा गर्म राजमा, वो भी बिना तेल बिना घी के। तो मुझे पूरा यकीन है कि आपको मेरी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे एक लाइक तो बनता है और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स में, फैमिली में और रिलेटिव में। और पहली बार मेरे चैनल पर विजिट किए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर ही जाइएगा, क्योंकि मैं इसी तरह की रेसिपी लाती रहती हूँ हमेशा अपने इसी चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, take care and NAMASKAR.